जब तक इनसान अपने आप से ना हार जाए तब तक उसे कोई नहीं हरा सकता जिन्दगी में किसी से अपनी तुन्ना मत करो जैसे चांद और सुरज की तुन्ना किसी से नहीं की जा सकती क्योंकि यह अपने समय पर ही चमकते रहता है जिन्द की जीना आसान नहीं होता, बिना संघर्ष के कोई महान नहीं होता, जब तक नपड़े हतोडे की चोड़ पत्थर भी भगवान नहीं होता जो इनसान वक्त पर पसिना नहीं बहाता है, वह बाद में आशू बहाता है अगर बदलने हो तो उसे रास्ते को बदलो, अपने इरादे कभी मत बदलो, अपने रास्ते को आगे बढ़ाते रहो, उठो जागो, तब तक मत रुगो, जब तक तुम अपने लक्ष की फ्राप्ति ना करलो, मुश्किलों में भाग जाना आसान होता है, हर पहलू जिंदगी का इम्तहान होता है डरने वाले को कुछ नहीं मिलता जिन्दी去 में ऐ मेरे दोस्त लागने वालों की कदमों में सारा जहां होता है जिन्दी me मुशिбत आये तो कभी मत ख़वराना क्योंकि गिर और उठना और उठकर गिना प्रकृति का सास्वत नियम होता है जिन्दगी में रिस्क लेने से कभी मत डरो या तो जीत मिलनेगी और हार भी गए तो सीख मिलेगी जिसके पास उमीद है वह लाग पर हार कर भी जीत जाता है विजेता के नहीं बनता तो जो कभी असफल नहीं हुए है बलकि वह बनते हैं जो कभी भी हार नहीं मानते संघर्स में आदमी अकेले होता है सफलता में दुनिया उसके साथ होती है जिस जिस पर जग हसा है उसने इतिहास रचा है जो समय को बर्वाद करता है समय फिर उसको बर्वाद कर देता है तो उठो जागो मेरे दोस्तों तब तक मत थिल्म को जब तक लक्ष की प्रप्ति नहों जाये कोई भी बड़ी मंजील पाने के लिए आपको बड़ा मुकावला लेना ही पड़ता है उसे बड़ी कीमत चुकानी ही पड़ती है शुरत की चरह तरह चमकने के लिए सुरज की तरह जनना पड़ता है इंसान को कठनायों की जबासकता होती है क्योंकि सभरता का आनन आने के लिए उसको यूहीं कटनायों से संघर्ष बोल लेना पड़ता है धन्यवाद साथ